शिवपुरी की सड़क पर एक नया नजारा देखने को मिला, जहां एक चाय वाले ने नई मोपेड खरीदी। मोपेड खरीदने के लिए डीजे ढोल बग्गी के साथ वो शोरूम पहुंचा। यहां उसने मोपेड बाइक की पूजा कर उसे माला पहनाकर क्रेन पर लटकवा दिया। बाद में डीजे ढोल ताशे के साथ चाय वाला बग्गी पर सवार होकर अपने घर की ओर निकला। इससे पहले उसने अपने साथियों के साथ जमकर डांस किया। जिसने भी चाय वाले की खुशी मनाने का तरीका देखा, वो हैरान रह गया। पुराने शिवपुरी क्षेत्र के रहने वाले मुरलीलाल चाय बेचते हैं। रविवार की शाम मुरारी कशवाहा चाय वाला दुर्गादास राठौर घोड़ा चौराहा के पास स्थित बाइक शोरूम पर लूना बाइक खरीदने पहुंचा। यहां वो अपने साथ ढोल, डीजे क्रेन और बग्गी को भी साथ लेकर पहुंचा था। उसके साथ उसके परिचित भी थे। शोरूम पर मुरारी ने बीस हजार रुपए का डाउन पेमेंट कर अस्सी हजार की मोपेड फाइनेंस कराई, लेकिन उसने मोपेड को घर ले जाने के लिए साठ हजार रुपए ढोल, डीजे क्रेन और बग्गी पर खर्च कर दिए। मुरारी लाल का कहना है कि उनके एक बेटी प्रियंका और दो बेटे राम और श्याम हैं। ये सब वो अपने बच्चों की खुशी के लिए करते हैं।
अपने खुशी में ले हम तो बच्चे के लिए खुशी में।
बच्चे की बच्चे के लिए ले जा रहे लड़की के लिए ये उठाई है गाड़ी।
बच्चे लड़के के लिए। हाँ।
कितने की खड़ी है?
अस्सी हजार की।
अस्सी हजार की। आप कैसे ले जा रहे हो उसको?
बग्गी में धूमधाम से भांगड़ा डीजे अपने खुशी में ले हम तो बच्चे के लिए खुशी में।
हाँ। हाँ। बच्चे की बच्चे के लिए ले जा रहे लड़की के लिए ये उठाई है गाड़ी।
बच्चे लड़के के लिए। हाँ।
कितने की खड़ी है?
अस्सी हजार की।
अस्सी हजार की। आप कैसे ले जा रहे हो उसको?
बग्गी में धूमधाम से भांगड़ा डीजे।
हाँ।
बता दें कि आज से तीन साल पहले मुरारी कुशवाहा ने मोबाइल की बारात निकाली थी। उस वक्त मुरारी कुशवाहा ने बारह हजार पाँच सौ रुपए का मोबाइल फाइनेंस कराकर अपनी बेटी के लिए खरीदा था, लेकिन मोबाइल को घर तक लाने में पच्चीस हजार रुपए खर्च डीजे बग्गी पर कर दिए। उस वक्त ये सब उन्होंने अपनी बेटी के लिए किया था। हालांकि इस बार मुरारी बड़ी मुसीबत में फंस गए। दरअसल वो अपनी बाइक को डीजे के साथ घर ले जा रहे थे, तभी कोतवाली पुलिस ने डीजे को जब्त कर लिया। पुलिस का कहना था कि बिना परमिशन के डीजे को तेज आवाज में बजाया जा रहा था, जिसके चलते पुलिस ने डीजे संचालक और मुरारी कुशवाहा के खिलाफ मामला दर्ज किया है। पंजाब केसरी टीवी के लिए शिवपुरी से भूपेंद्र शर्मा की रिपोर्ट।